पटना में दिन परती दिन बढ़ रहे तापमान से बच्चों को बड़ा खत्रा है इस खत्रे को देखते हुए प्रशासर ने सुबह 10.45 बजे तक स्कूल बंद करने का आदेश जारी कर दिया है ये आदेश 27 अपरेल से प्रभावे हो जाएगा आदेश का कड़ाई के साथ अ नई गाइडलाइन में शाफ रूप से कहा गया है कि किसी वो कक्षा के स्कूल इस समय के बाद नहीं चलाए जाएगे जिला मजिस्ट्रेट पटना डॉक्टर चंदर शेकर सिंग ने सुमबार के शाम आदेश जारी करते हुए सभी स्कूलों में सुबह 10.45 बजे के बाद प्रतिबंद लगा दिया गया है उन्होंने या आदेश डंड प्रक्रिया सहित और उन्हें 77 की धारा 144 के तात जिले में अधिक तापमान और विशे सुरुप से दोपर के समय भीशन गर्मी के कारण बच्चों के स्वास्त और जिवन पर प्रतिकूल प्रभावों पड़ने कि इस संभावनों के मद्दे नज़र दिया है आदेश दिया है कि इसका पाला नहीं करने वाले स्कूलों पर कड़ी कारवाई की जाएगी या प्रतिविन प्रेस्कूल एवं अंगन बाड़ी केंद्रों सहित जिले के सभी विद्यालों पर लाग होगा या आदेश 27 अप्र दंडा दिकारी प्रकंड विकास पदा दिकारी अंचला दिकारी उम्थाना देक्ष को उपड़ युक्त आदेश का नुपालन सुनिश्चित कराने का निदेश दिया है डियम डॉक्टर सिंग ने कहा कि बच्चों को स्वास्त उनकी सर्वच प्रातिक मिक्ताओं में से एक को कि पटना में लगतार टेंपरेचर जो है पारा जो है वो बढ़ता जा रहा है कभी 40 कभी 42 कभी 45 डिग्री तक भी गया है जिसको लेकर के कहीं न कहीं जिला प्रशासन सक्त है और स्पस्ट्रोप से उनका कहना है कि अब जो है बच्चों की स्कूल 10-45 से जादा नहीं चल स हुआ चुकि सोंबार के शाम डॉक्टर चंदर शेकर सिंग जो पटना के जिलादिकारी है उन्होंने आदेश जारी किया तो जायर सी बात है आज तक यह छूट है उसके बाद से कल से यानि 27 अप्रेल से जो है वो सभी स्कूल जिले के सभी स्कूल जो है वो 10-45 तक चलने के आदेश दे दिये गये हैं बतादे कि लगतार जिस प्रकार से हीट वेब बढ़ते जा रहे हैं तापमान इसको ले करके जो है वो कहीं न कहीं ये फैसला लिया गया है अब देखने वाली बात होगी कि क्या राज्य में भी इस तरीके के चीज़े लगने वाली है चूकि रा 11 बज़े ही छुटी होती है लेकिन अब देखने वाली बात होगी कि क्या राज्य में भी ये नियम लागू होंगे या फिर पटना जिला के लिए ही ये नियम लागू रहेंगे बरहाल इस खबर में इतना ही इस खबर पर हमारी नजर बनी रहेगी देखते लिए हमारे चैन निजबार बहुत दन्यवाद से वी दर्शकू का